तेडी विद मी, अलर्निंग एक्सपीरियंस हमें लोकेट करना है center of a given circle तो हमारे पास जो चीज है वो एक circle है ड्रॉप करेंगे two chords AB और CD कहीं पे भी आप ड्रॉप कर सकते हैं circle के उपर और किसी भी size की फिर EFG perpendicular bisector ड्रॉप करना है AB का उसका तरीका यह किसी भी एक point से compass को रखके आर्क ड्रॉप करेंगे इसी तरह फिर दूसरे point पे compass को रखके आर्क ड्रॉप करेंगे और फिर जहां यह दोनों arc सापस में मिल रही हैं उनको join कर देंगे तो यह perpendicular bisector EFG बन गया इसी तरह CD chord को भी bisect करेंगे एक point की उपर compass रखके आर्क ड्रॉप करेंगे दूसरे point की उपर compass को रखके आर्क ड्रॉप करेंगे और दोनो arcs जहां पे मिल रही हैं उनको join कर लेंगे तो यह PQR bisector हमारे पास मिल गया अब यह जो दो bisector बन गये हैं PQR और EFG यह कहां पे मिल रहे हैं यह जिस point में मिल रहे हैं वह point वह है और यही point center है circle का